गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर थर्टी वन आई है, इसे अच्छे से लेबल कीजिए, डेट डालिए, क्लास सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। चलिए प्यारे बच्चों, इसे हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। तो क्या लिखा है प्यारे बच्चों, आइए आज हम अपनी पाठ्य पुस्तक वसंत के पाठ जब सिनेमा ने बोलना सीखा, जिसके लेखक है प्रदीप तिवारी, के दूसरे भाग पर चर्चा करते हैं। इस पाठ को आप एक बार में ही अपनी पुस्तक से पढ़ सकते हैं। अब देखिए यहाँ क्या लिखा है, आलम आरा ने भविष्य के कई स्टार्स और तकनीशील तो दिए ही, आदर्श की कंपनी तक ने भारतीय सिनेमा के लिए डेढ़ सौ से अधिक मूक और लगभग सौ सावक फिल्में बनाई। Alam Ara film Arabian Nights जैसी क्या थी, फेटिस थी। ठीक है, आगे क्या लिखते हैं, फिल्म ने हिंदी संयोजन थे। अब बोलते हैं फिल्म की नायिका कौन थी, जुबैदा थी, नायक थे विठल। ठीक है, वे उस दौर के सर्वाधिक पारिश्रमिक पाने वाले स्टार थे। उनके चयन को लेकर भी एक किस्सा काफ़ी चर्चित है। विठल को उर्दू बोलने में मुश्किल आती थी। पहले उनका बतौर नायक चयन किया गया, मगर इसी कमी के कारण उन्हें हटाकर उनकी जगह महबूब को नायक बना दिया गया। विट्ठल नाराज हो गए और अपना हक पाने के लिए उन्होंने मुकदमा कर दिया। आई बात समझ में? क्योंकि पहले ज़माने में ज़बान का साफ होना और तलफ़्फ़ुज़ का दुरुस्त होना बहुत इम्पॉर्टेंट हुआ करता था, है ना। आप पुराने ज़माने के जो लोग हैं, चाहे वो कोई भी मज़हब के हों, उनकी अगर आप ज़बान सुनेंगे तो वो ऐसी साफ ज़बान बोलते हैं कि पूछिए मत। और आज के लोग क्या हैं, वो फूल को क्या बोलेंगे, फूल बोलेंगे, है ना। कलम को कलम नहीं बोल पाएंगे, कलम बोलेंगे, है ना। बड़े काफ छोटे काफ में फ़र्क नहीं कर पाते हैं, है ना। ज़बान बहुत ख़राब हो चुकी है उन लोगों की। तो अब बोलते हैं कि विट्ठल की जो ज़बान थी वो उर्दू के लिए साफ़ नहीं थी, इसलिए उन्हें हीरो से हटा दिया गया, है ना। तो लेकिन विट्ठल क्या हो गए, नाराज़ हो गए और उन्होंने क्या करा, मुकदमा कर दिया कि भाई हीरो बनेंगे तो हम ही बनेंगे। ठीक है, उस दौर में उनका मुकदमा मोहम्मद अली जिन्ना ने लड़ा, जो तब के मशहूर वकील हुआ करते थे, है ना। बाद में वो मोहम्मद अली जिन्ना कहाँ चले गए थे, पाकिस्तान चले गए थे। विट्ठल जो है मुकदमा जीते और भारत की पहली बोलती फिल्म के नायक बने। उनकी कामयाबी आगे भी जारी रही। मराठी और हिंदी फिल्मों में वे लंबे समय तक नायक और स्टेटमैन के रूप में सक्रिय रहे। आई बात समझ में?
इसके अलावा आलम आरा में सोहराब मोदी, पृथ्वीराज कपूर और याकूब और जगदीश सेठी जैसे अभिनेता भी मौजूद रहे। आगे चलकर जो फ़िल्म उद्योग के प्रमुख स्तंभ बने। ये भी बात आप लोग को पता है। आगे बोलते हैं, ये फ़िल्म 14 मार्च 1931 को मुंबई के मैजेस्टिक सिनेमा में प्रदर्शित हुई। फ़िल्म आठ सप्ताह तक उत्साह हाउसफुल चली, यानी कि बिल्कुल हाउसफुल रही, क्योंकि पहली बार सिनेमा ने बोलना सीखा था तो सबके अंदर एक बेचैनी थी। सब कोई देखने गए कि भाई ऐसा क्या है इस पिक्चर में। तो आई बात समझ में। अब बोलते हैं, चली और भीड़ इतनी उमड़ी थी कि पुलिस के लिए नियंत्रण करना मुश्किल हो जाया करता था। ठीक, यानी पुलिस भी उन लोगों को काबू में नहीं कर पाती थी। समीक्षकों ने इसे क्या कहा, भड़कीली फैंटास्टिक फ़िल्म करार दिया था, मगर दर्शकों के लिए ये फ़िल्म एक अनोखा अनुभव थी। ये फ़िल्म दस हज़ार फुट लंबी थी और इसे चार महीनों की कड़ी मेहनत से तैयार किया गया था। आगे देखिए क्या लिखा है, सावक फ़िल्मों के लिए पोरा प्रिंट कथाओं और पारसी रंगमंच के नाटकों, अरबी प्रेम कथाओं को विषय के रूप में चुना गया। इनके अलावा कई सामाजिक विषयों वाली फ़िल्म भी बनी। ऐसी ही एक फ़िल्म थी खुद की शान, ठीक है। इसमें एक किरदार महात्मा गांधी जैसा था, जिसके कारण सबक सिनेमा को ब्रिटिश प्रशासकों की तीखी नज़र का सामना करना पड़ा। आई बात समझ में, क्योंकि उस वक्त अंग्रेज़ मौजूद थे और वो ये नहीं चाहते थे कि कुछ भी ऐसा हो। अब देखिए यहाँ लिखा है, आशा करते हैं कि पाठ के इस भाग को पढ़कर आपको मज़ा आया होगा। आइए इस भाग पर आधारित कुछ प्रश्नों के उत्तर खोज खोजने की कोशिश करते हैं। तो पहला प्रश्न लिखा है, आदर्श ने कितनी मूक फ़िल्में बनाई थी? तो देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ है, कितनी मूक फ़िल्में बनाई गई थी। तो यहाँ देखिए लिखा है डेढ़ सौ से अधिक मूक फ़िल्में बनाई थी, है ना। तो आप यहाँ डेढ़ सौ पे टिक कर लीजिए। आगे लिखा है आलम आरा फ़िल्म किस भाषा में बनी थी? तो आप बताएँगे उर्दू भाषा में थी। उन्होंने बोला ना, वैसे तो हिंदुस्तानी थी, लेकिन ये है कि उस दौर में हिंदुस्तानी भाषा में उर्दू का चलन ज़्यादा था। आलम आरा में नायिका का किरदार किसने निभाया था? तो जुबैदा ने निभाया था। अब देखिए आगे लिखा है, फ़िल्म के नायक का चयन को लेकर क्या विवाद हुआ था? तो चलिए इस विवाद के बारे में जान लेते हैं।
आंसर यहाँ से लिख सकते हैं कि उनके चयन को लेकर एक किस्सा काफ़ी चर्चित था, यानी कि अभी हमने आपको बताया था कि किस्सा बहुत चर्चित था कि उनको उर्दू बोलना नहीं आती थी, इसलिए उनको पहले तो नायक के रूप में यानी हीरो के रूप में चुना गया था, बाद में उन्हें हटा दिया गया था। ठीक है, उसकी जगह पे किसको ले लिया गया था? महबूब को ले लिया गया था। लेकिन फिर विट्ठल ने क्या करा? केस कर दिया और फिर वो मुकदमा जीत गए। बाद में वही भारत की पहली बोलती फ़िल्म के नायक बने। कर लेंगे, चलिए आगे पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ आपको अगला क्वेश्चन लिखा है, इस फ़िल्म से जुड़े कौन कौन से नाम बाद में फ़िल्म उद्योग के प्रसिद्ध हुए? तो चलिए इसका आंसर देखते हैं कैसे और कौन कौन नाम थे जो उससे जुड़े थे और बाद में फ़िल्म इंडस्ट्री में बहुत फ़ेमस हुए। अब इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, आलम आरा में सोहराब मोदी, पृथ्वीराज कपूर, याकूब और जगदीश सेठी जैसे अभिनेता भी मौजूद रहे जो आगे चल के फ़िल्म उद्योग के प्रमुख स्तंभ बने। ठीक है, कर लेंगे, चलिए तो आगे पढ़ लेते हैं। अब देखिए लास्ट में आपको एक गतिविधि दी गई है, शुरुआती दौर में कुछ अन्य फ़िल्मों के बारे में जानकारी एकत्रित कीजिए। तो अब ये काम आप लोग खुद से करेंगे, शुरुआती दौर की कुछ पिक्चरों के नाम, उनकी जानकारी कब, कैसे और किसने बनाई एकत्रित करेंगे। ये वैसे अगर देखा जाए तो एक एक्टिविटी है, इसको करना कोई बहुत ज़रूरी काम नहीं है, अगर आप इसे स्किप करना चाहें तो कर सकते हैं। चलिए तो आज की worksheet को हम यही खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.